को बताऊंगा कैसे आप corrupted memory card को format कर सकते एक card rear में आपने memory card लगा दिया और usb में इंटर किया कि यह देखिए 15 MB दिखा रहा है इस memory card यह 2gb का memory card है मगर 15 MB दिखा रहा है पहले आप normal format करके देख लीजिएगा अगर यह capacity lower देखा रहा है मतलब यह अभी यहां से format नहीं होगा यह 16 MB 16 MB दिखाएगा format करने के बार भी तो भी एक बार देख लेता हूं जाके 2gb memory card 15 MB दिखा रहा है अब मैं advanced tools open करूंगा जैसे cmd open करूंगा windows plus r की प्रेस करके इसमें आप format लिख के जो आपका drive है पहला देखिती है यह जी ड्राइव जी ट्राइव सेमिक्राइव और इंटर मरिया देखिए रेडी दिखा रहा है 16 MB दिखा रहा है प्रेट दिखा रहा है अभी हम मैं एक computer management में जाएंगे यहां डीक्स management में जाएंगे और यह देखिए यहां पर जो इस और यह 8 GB का memory card है और यहां 7.1 GB 16 MB primary एक partition होके बैटर रहा है तो इसको पहले आप प्रपर्टीज में जाएंगे और delete this volume अब दिखा रहा है यह भी delete करिएगा गलती से अब यह दूसरा बाला hard disk को हाथ भी मत लगएगा इस जो रिमेवल दिखा रहा ही इसको इन हाथ देखे करेंगे delete volume करिएगा तो delete हो जाएगा अभी इसको आप new simple volume बोलके create भी कर सकते है जितना इन भी है वह आपको इस पूल के drive आ जाएगा एकटर और यह 830 भी कर सकते है और इंटीबेस भी कर सकते है दिखेएगा यह 8 GB पेंड्रेव आपको वाशो कर देगा यह format हो गया है new volume बोलके यह आपका पेंड्राइब आ गया है lgv देखिए new volume बोलके इसको आप remove करिए और इसको फेर से लगाए है तो ओके दोस्ते यह 15 M भी दिखा रहा था यह पेंड्रेव यह पेंड्रेव नहीं यह सरी यह memory card है जो आभी 7.1gv दिखा रहा है यह corrupted हो गया था अभी require भी हो गया है thanks for watching और आगे भी देखते रहेएगा ऐसा वीडियो में इस चैनल में दुबरा पोस्ट करते रहूंगा झाल